हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, अभी दोपहर का टाइम है। सुबह में हम लोग गए थे कुछ काम से प्रज्ञा केंद्र, वहाँ गए, वहाँ भी कुछ काम नहीं बना। उसके बाद हम लोग घर आ गए दोनों। और घर आने के बाद मैं सोची थोड़ा सा कपड़े धो लेती हूँ। तो आते ही हम सभी के लिए पानी दिए थे, सभी पानी पी लिए थे। मतलब हम और रोहन और रोहन के पापा तीनों घर पर हैं। बच्चे तो स्कूल गए हुए हैं, तो तीनों हम लोग गए थे प्रज्ञा केंद्र के लिए। तो वहाँ भी कुछ काम नहीं बना, जो काम से हम गए थे नहीं बना, तो फिर हम लोग सीधे आ गए हैं घर। उसके बाद पानी उनी सभी को पी लिए थे। फिर मैं सोची अभी अच्छी धूप है तो फिर मैं कपड़े धो लेती हूँ। तो कपड़े मैं भिगो ली थी और थोड़ा देर के बाद मैं धोने लगी हूँ। तो कपड़े भी एक दो दिन से नहीं धुला रहा है क्योंकि मिट्टी का काम हो रहा था, वहाँ पर भी मिट्टी देना कोड़ना सभी मिल कर के करते हैं। तो फिर कपड़े मैं नहीं धोई थी और धोई थी बस थोड़ा बहुत धो ली थी। तो अभी यहाँ पर रोहन के कपड़े हैं, मेरे हैं, फिर उनके पापा के हैं, तो ढेर सारे हैं, एक बाल्टी है, सभी को मैं अभी धो लूँगी। आज आजकल तो ऐसे गर्मी का टाइम आ रहा है तो फिर अच्छी धूप भी आती है और हवा भी चलती है, तो ये एक ही मतलब एक दो घंटे में सूख जाते हैं। जो पतले कपड़े होते हैं उतना भी टाइम नहीं लगता है, उससे कम ही लगता है सूखने में। तो यहाँ पर मैं धोने लगी हूँ कपड़े। अभी बच्चे आएंगे, अभी तीन बजने के बाद बच्चे आ जाते हैं घर स्कूल से। सभी बच्चे स्कूल गए हैं, तो फिर उन लोग के आने से पहले मैं कपड़े उपड़े धो लेती हूँ और उसके बाद में खाना वाना यहाँ पर लिपाई छपाई भी करनी है। तो मैं सोची पहले कपड़ा धो लेती हूँ। देखिए एक बार मैं खंगार रही हूँ यहाँ पर, और ये डेगची में मैं धो रही धो धो करके रख दे रही हूँ। पानी निकालूंगी अभी ड्राम से, उसके बाद मैं अच्छे से खंगार लूँगी। तो पहले सभी कपड़े को मैं यहाँ पर डाल दूँगी खंगार खंगार के, फिर अच्छे से हम इसमें खंगारेंगे। यहाँ पर मैं पानी निकाल रही थी पाइप से, पाइप से ही निकालते हैं क्योंकि ड्राम में यहाँ हाथ डालने के लिए नहीं बनता है, तो फिर हम पाइप डाल लेते हैं। तो खंगार लिए हैं सभी कपड़े को, फिर मैं आ गई हूँ यहाँ पर टांगने के लिए। तो देखिए कितने अच्छे मतलब धूप भी है और ये हवा भी है, तो ये जल्दी ही सूख जाता है। शाम होने तक ये सूख जाते हैं कपड़े सभी, क्योंकि अभी टाइम है, तीन साढ़े तीन लगभग हो गए थे। तो फिर अभी तो टाइम है शाम होने में, तो तब तक सूख जाता है क्योंकि ठंडी हवा भी चल रही है, मतलब ठंडा हवा चलता है तो फिर अच्छा से सूख जाता है सभी। यहाँ पर रोहन को पकड़े हैं इनके पापा और घूम रहे हैं दोनों बाप बेटा। मैं कपड़ा धो रही थी तो बोला कि मैं खिला देती हूँ रोहन को, क्योंकि वो सो के उठता है ना तो थोड़ा सा परेशान करता है तो गोदी करके इधर उधर घुमा रहे हैं। तब तक मैं सभी कपड़े धो करके पसार देती हूँ। अभी बच्चे आ जाएँगे, खाना वाना खाएँगे, फिर बर्तन भी और होगा। तो ऐसे तो रोहन, चांदनी और प्रीति है ना, वो धो लेते हैं बर्तन तो फिर मुझे उतना बर्तन धोने की ज़रूरत नहीं होती है। देखिए बच्चे आ गए थे, फिर मैं सोची कि यहाँ पर साफ़ सफ़ाई कर दूँ और यहाँ पर राख है, इसमें हम लोग रात में खाना बनाए थे। तो सुबह में मैं साफ़ नहीं की थी, बस झाड़ू उड़ू कर दी थी और यहाँ पर राख था ना, उसको हम नहीं हटाए थे। तो अभी मैं हटा देती हूँ और लिपाई कर दूँगी, क्योंकि सुबह में हम जल्दी थे, इसीलिए हम कुछ काम वगैरह नहीं किए थे। बस सुबह उठ कर के मैं चाय पानी सभी के लिए दिए थे और खाना वाना बना करके सभी बच्चे को खिला करके हमें जल्दी में जाना था, लेकिन भी काम नहीं हुआ। जल्दी तो जल्दी ही चले गए थे, लेकिन वहाँ पर मतलब प्रज्ञा केंद्र ही बंद था तो फिर हमारा कोई काम नहीं हुआ। तो देखिए, सुबह में मैं जल्दी जाने के चक्कर में यहाँ पर चूल्हा वूल्हा भी साफ़ नहीं की थी, लिपाई छपाई का काम भी नहीं की थी। गोबर मैं घोर के रखी हुई थी क्योंकि मैं यहाँ पर लिपने वाला थी और मैं सुबह सुबह को, सुबह शाम को कुछ ना कुछ जगह लिपाई छपाई के काम तो करती ही रहती हूँ। तो ये देखिए, ये सुबह के टाइम में ही मैं घोल बना करके रखी हुई थी। मैं यहीं पर लिपने की तैयारी की थी, लेकिन वही कुछ मतलब समस्या होने के कारण हम लोग चले गए थे जल्दी में, लेकिन वहाँ भी काम नहीं बना। अब दूसरे दिन देखेंगे। तो यहाँ पर मेरी लिपाई छपाई की काम हो रही है। चूल्हा की लिपाई करेंगे, उसके बाद आज शाम का खाना यही मिट्टी का चूल्हा में बनेगा। तो इसलिए हम सभी को अच्छी तरह से लिपाई छपाई कर लेंगे, उसके बाद हम खाना पानी की तैयारी करेंगे। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ जो हम राख उठाए हैं तो अंदर में थोड़ा सा राख छोड़ दिए हैं, इसलिए हम अंदर में नहीं लिपाई करते हैं। नहीं तो फ्रेंड्स बोलते हैं कि आप अंदर में नहीं लिपाई किए। तो आज मैं नहीं लिपाई कर रही हूँ क्योंकि मैं थोड़ा सा राख छोड़ी हूँ। जब हम चूल्हा सलगाते हैं ना तो उसमें थोड़ा सा राख रहता है तो फिर सलगाना, सलगाने में अच्छा होता है, इसलिए हम थोड़ा सा राख छोड़ दिए हैं, इसलिए अंदर में नहीं लिपाई किए। और इधर का चूल्हा को हम अच्छे से सब जगह अंदर बाहर सब जगह हम लिपाई छपाई करते हैं। और यहाँ पर ना लिपाई छपाई कर देने के बाद बहुत सुंदर लगता है, ताकि यहीं पर बैठ कर के खाना वाना खाओ ऐसा लगता है। ऐसे हम लोग गर्मी का टाइम में ना यहीं पर बैठ कर के खाना खाते हैं, पूरा आँगन की लिपाई छपाई साफ़ सुथरा करके तो अच्छा लगता है। कभी कभी यहाँ पर सो भी जाते हैं, पहले वाला वीडियो में आप लोग देखेंगे हम लोग यहीं पर सो जाते हैं, पहले सो जाया करते थे। लेकिन अब भी जब गर्मी आएगा बहुत ज़्यादा और हमारे यहाँ लाइट के भी ऐसी प्रॉब्लम है तो गर्मी में बहुत ज़्यादा गर्मी लगने लगती है तो फिर बाहर ही सोना पड़ता है, अंदर में लाइट कट जाता है, शाम हो या रात हो, रात में बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाता है जब गर्मी के दिन आते हैं तो फिर हम लोग ना बाहर में ही सो जाते हैं, सारे लोग, पूरे परिवार लोग हम लोग बाहर ही सो जाते हैं। ऐसे तो हमारा ये बीच आँगन हो जाता है, इसलिए सोने के लिए बन जाता है, लेकिन बाहर के लोग हैं ना, खुला में भी सो जाते हैं क्योंकि गर्मी इतना ज़्यादा होता है कि लोग अंदर सो ही नहीं पाते हैं। और हमारे यहाँ का ये लाइट का प्रॉब्लम रहता है तो पंखा भी कैसे चलाएँगे लोग, इसलिए बाहर में ही सो जाते हैं सभी कोई और हम लोग भी यहीं पर सो जाते हैं। तो देखिए ये पत्ते कितने सारे झड़ गए थे, सभी को मैं झाड़ उड़ ली हूँ इधर उधर और अभी मैं झाड़ू करके इकट्ठा करके फेंक दूँगी। तो पहले यहाँ पर झाड़ू कर लेते हैं। यहाँ पर देखिए कितने सारे सब जगह का, इधर का उधर का सब जगह का मैं झाड़ू कर ली हूँ। उसके बाद में जमा कर
तो फ्रेंड्स अभी देखिए चूल्हा लिपाई हो गया है, प्रीति चांदनी बर्तन धो रहे हैं और लिपने के बाद बहुत सुंदर लग रहा है। अभी यहाँ पर कचरा है, इसको हम अभी सूप में उठा करके फेंकेंगे। फेंकने के बाद हाथ पैर धो लेंगे और खाना सब्जी बनाने की तैयारी करेंगे।
तो प्रीति और चांदनी तो बर्तन धो दिए हैं, मैं यहाँ पर साफ़ सफाई कर ली हूँ पूरा। और उसके बाद मैं चूल्हा भी सलगा दी हूँ, इसमें मैं चढ़ा दी हूँ खाना के लिए पानी। और मैं सोच रही हूँ अभी सब्ज़ी की तैयारी करूँगी, तो पहले मैं सिलवट्टे धो लेती हूँ, सिलवट को धो लूँगी, उसके बाद मैं सब्ज़ी वगैरह कट करूँगी। यहाँ पर रोहन भी खेल रहा था, मैं चटाई बिछा दी थी ताकि यहाँ पर बैठे बच्चे और खेले। यहाँ पर लिपाई छपाई करने के बाद ना बहुत अच्छा लगता है। तो सुबह शाम में यहीं पर खाना बनाने का मन करता है, लेकिन सुबह में थोड़ा सा धूप आ जाता है यहाँ पर, तो फिर जल्दी नहीं उठेंगे तो फिर खाना भी बनाने का मन नहीं करता है धूप में। और शाम के टाइम में तो बहुत अच्छा लगता है यहाँ पर, उतना ज़्यादा गर्मी भी नहीं लगता है, ठंड भी नहीं लगती है, तो फिर यहीं पर खाना बना लेते हैं। गर्मी के टाइम में हमेशा हम यहीं पर खाना बनाते हैं। तो यहाँ पर मैं अभी लहसुन मिर्चा अदरक की पेस्ट बना रही हूँ और रोहन खेल रहा है। मैं लहसुन वहसुन छीली थी, उसका छिलका इधर उधर बिखरा पड़ा है क्योंकि हवा भी थोड़ा थोड़ा चलती है। और रोहन के पापा कुछ बना रहे थे अंदर में, टीवी बना रहे थे, क्योंकि आजकल गर्मी है ना, तो इसके वजह से बच्चे लोग इधर उधर घूमते हैं रविवार के दिन में, शनिवार के दिन में, तो फिर बैठ के देखेंगे टीवी वगैरह कह करके खोल मतलब बना दे रहे हैं। टीवी का जो होता है डिश, वो ना बादल गरज रहा था, उसमें कुछ कीटे उड़ गए थे, तो उन्हें बनवाने के लिए सुबह ही पहुंचा दिए थे। वो बन गया था, फिर लेकर के आए, फिर वो सेट कर दे रहे हैं। और मेरा यहाँ पर प्याज टमाटर कट रहा है, मैं मसाला डाल करके इसको मैं चटनी बनाने वाली हूँ। और दाल है, दाल मैंने सुबह में ज़्यादा बना दिया था, कोई नहीं खाए दोपहर में, तो फिर वो बच गया है, तो इसलिए मैं टमाटर धो ली हूँ और इसको हम अभी चटनी बना दे रहे हैं। तो फिर देखिए अभी कट कर लेते हैं और उसके बाद हम मसाला तैयार कर लिए हैं।
पेस्ट वगैरह। तो फिर उसी को हम मसाला भूंज करके इसको हम चटनी बनाएँगे और सभी को मिल करके खाएँगे। तो देखिए, टमाटर प्याज कट गया है, उसको रख दिए, यहाँ पर चावल डाल दिए और खाना वाना सभी बन गया था। चावल डालने के बाद खाना पक गया। तब तक बहुत अंधेरा हो चुका था मतलब शाम हो चुका था, अंधेरा नहीं। तो यहाँ पर अंधेरा अंधेरा सा लग रहा है। सब्ज़ी बनाते बहुत टाइम हो गया। तो अभी देखिए मैं चढ़ा दी हूँ कढ़ाई, उसमें हम डाले हैं मिर्चा मिर्चा नहीं डाले, मिर्चा पीस लिए हैं इसलिए। मिर्चा, प्याज मतलब प्याज को भूंज लिए हैं और इसमें डाल दिए हैं टमाटर। इसको अच्छे से पकने देंगे, फिर हम इसमें हम डालेंगे ये पेस्ट। तो पेस्ट में हम सभी तरह का मसाला डाल दिए हैं, जो जो हम डालते हैं रोज़ दिन। धनिया, गोलकी, ये सब पाउडर वगैरह, वो मैंने मिला करके उसको हम अच्छे से मिला दिए थे। उसके बाद देखिए टमाटर जब पक गया था तो हम इसमें डाल दिए हैं मसाला। इसको हम अच्छे से भूंज लेंगे बहुत ही अच्छे से। उसके बाद हमारा चटनी ना बहुत अच्छी बनेगी। आप लोग भी एक बार बना करके देखिएगा कैसा लगता है इस तरह का चटनी। तो देखिए मेरा खाना सब्ज़ी बन के तैयार था। यहाँ पर मैं चढ़ाई थी जो डेगची में खाना, वो डेगची को मैं खाली करके उसको मांजने के लिए उधर छोड़ दी हूँ। और क्योंकि बहुत ज़्यादा काला हो जाता है जब हम पत्ता से या तो लकड़ी से पकाते हैं खाना तो तो इसलिए हम चेंज कर दिए और यहाँ पर मैं।